नमस्कार, द Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बीटरूट सूप। इसमें ना हम प्याज डालेंगे, ना लहसुन और ना ही कोई क्रीम और बटर, पर ये बनेगा बहुत ही स्वादिष्ट। तो चलिए इसके बनाने का तरीका देखते हैं, कैसे बनेगा बीटरूट का सूप। उसके लिए हमने यहाँ पर दो बीटरूट लिए हैं और इसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसके टैप को काट कर निकाल देंगे और इसे छील लेंगे। बीट रूट में बहुत सारे गुण होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, इसलिए आप इसका सूप बनाकर ज़रूर पीजिए। और अब इसे हम काटेंगे। इसे हम मोटे-मोटे टुकड़ों में काटेंगे। हमने बीट रूट को काट लिया है। अब लेंगे एक कुकर और इसमें कटे हुए बीट रूट को डाल देंगे। इसमें डालेंगे एक गाजर को हमने छील कर मोटा-मोटा काट लिया है और दो टमाटर को मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे भी काट कर डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच चीनी और आधा चम्मच नमक। अब इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और कुकर को बंद कर देंगे। फ्लेम को स्लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे और इसे दो सीटी लगने तक पकाएँगे। दो सीटी लग गया है, अब फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर का प्रेशर ख़त्म होने पर खोलेंगे। आप देखिए ये पक गया है, अब इसे ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हमने लिया है दो पीस ब्राउन ब्रेड। अब इसे कैंची से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसे बेकिंग ट्रे पर अच्छी तरह फैला देंगे। अब इसे ओवन में लो रैक पर रखेंगे। स्लिम फ्राई मोड पर इसे आठ मिनट के लिए बेक कर लेंगे। आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं और उसे डीप फ्राई कर सकते हैं। ब्रेड बेक हो गया है, अब इसे निकाल लेते हैं। अब देखिए आप, ब्रेड बहुत ही क्रिस्पी बेक हुआ है। आप इसे ठंडा करके एयर टाइट डिब्बे में रख लीजिए, तो जब भी आप सूप पीजिए आप इसे उसके साथ खा सकते हैं। बीट रूट ठंडा हो गया, अब इसे मिक्सी जार में डालेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। आप देखिए इसी तरह इसे हमें ग्राइंड करना है। अब इसे एक भगोने में पलट देते हैं और मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे भी सूप में डाल देंगे। अभी सूप बहुत गाढ़ा है, इसलिए हम इसमें एक गिलास पानी और डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक पकाएंगे।
अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच पिसी हुई काली मिर्च और आधा चम्मच सफ़ेद मिर्च पाउडर। इसे मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर सूप को पकने देंगे। आप देखिए हमने सूप को इतना गाढ़ा बनाया है। अगर आपको सूप पतला पसंद है तो पानी आप इसमें थोड़ा सा और डाल सकते हैं। सूप अच्छी तरह से पक गया है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। तो बनकर तैयार है बहुत ही मज़ेदार बिना क्रीम और बटर का टेस्टी सूप। इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। अगर आपका प्रेशर लो रहता है तो आप इस तरह का सूप बनाकर हर दिन पीजिए। ये आपको बहुत ही हेल्दी रखेगा। अब इसके ऊपर डालते हैं थोड़ा सा सफ़ेद काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा बटर या क्रीम डाल सकते हैं। आप इसे बेक किए हुए ब्रेड के साथ गर्मा गर्म सूप को पीजिए। सूप बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप इसे ज़रूर बनाइए और अपने पूरे फैमिली को इस सूप को पिलाइए। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कमेंट भी कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।